इस वीडियो को देखने के बाद आप भी यही कहोगे कि ये तो मिक्सर बड़ा कमाल का निकला। हेलो फ्रेंड्स, एक बार आपका फिर से हमारे चैनल पर स्वागत करते हैं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टूडियो मास्टर का djx 875, जो डीजे सीरीज़ का एक नया मिक्सर है। तो फ्रेंड्स, ये मिक्सर काफ़ी न्यू फीचर्स वाला है। इसके फीचर्स ऐसे हैं जो हमको स्टूडियो मास्टर के बाकी के मिक्सर में हमें नहीं मिलते, जैसे djx 825 के अंदर, djx 300 के अंदर। यहाँ पर ये मिक्सर है, एक तरह नॉर्मली दिखाई देने में तो 3 चैनल वाला है, लेकिन ये प्रॉपरली काम करता वो है 4 चैनल का। तो क्या है इसकी खासियत, चलिए हमारा वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये हमारा इस मिक्सर का लुकिंग हमको कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर इसके सीरीज यहाँ पर देख सकते हो djx 875। पहले इसके जो न्यू फीचर्स है इसके अंदर उसके बारे में बात करें तो इसकी सबसे पहले ये वो हमारे यहाँ पर आप बीपीएम मैचिंग है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी अच्छी बात है इस मिक्सर के लिए, क्योंकि जिस तरह से हम वर्चुअल डीजे सॉफ्टवेयर या वर्चुअल डीजे कंसोल के अंदर बीपीएम को चेक करते हैं, उसी तरह अब धीरे-धीरे उसके फंक्शन को भी इस 3 Channel mixer के अंदर शामिल कर लिया है, जिससे हम क्या करते हैं किसी भी दो सॉन्ग की बीपीएम बड़े आसानी से मैच कर सकते हैं और एक क्रॉस फेडर के साथ बड़ी आसानी से चला सकते हैं। दूसरी ये है इसकी कि स्टूडियो मास्टर के मिक्सर के अंदर अभी तक हमको बिल्कुल ही सबवूफर का आउटपुट नहीं मिल रहा था, लेकिन अब हमको सबवूफर का अभी आउटपुट मिल जाता है मोनो सबवूफर के रूप में। तो यहाँ पर ये स्टूडियो मास्टर ने इस मिक्सर के अंदर यहाँ पर ये सेटिंग दे रखी है और यहाँ पर हम इसकी फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमको इसके मेन 3 चैनल देखने को मिल जाता है। यहाँ पर दिया गया एक क्रॉस फेडर है जो चैनल 1 से चैनल 3 के बीच काम करेगा। सबसे पहले हमको ऑप्शन मिल जाता है ग्लू का, फिर इसके अंदर लो फ्रिक्वेंसी यानी बेस मिल जाता है, फिर मिड फ्रिक्वेंसी यानी वोकल्स मिल जाता है, फिर हाई फ्रिक्वेंसी यानी ट्रेबल वगैरह मिल जाती हैं, और ऊपर में मिल जाता है गेन। और यहाँ पर एक सिलेक्टेबल बटन है जहाँ से हम लाइन और फोनों को सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पर हमको इसको एक मिल जाता है माइक, वो भी हमको एक्सएलआर के अंदर, जिसकी भी हम high frequency low frequency control कर सकते हैं। और यहाँ पर एक लेवल दिया गया है यानी इस माइक का मास्टर है, और यहाँ से माइक को हम ऑन या ऑफ कर सकते हैं। फिर हमारे बात करते हैं चैनल 2 की। तो चैनल 2 के अंदर भी ये सेम प्रोसेस है। यहाँ पर इसके अंदर भी low frequency, mid frequency, high frequency और गेन दिए गए हैं। फिर यहाँ पर हमारा कंट्रोल पैनल है जहाँ पर यहाँ पर पावर इंडिकेटर दिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पर बूस्ट का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप इस मिक्सर का कोई अदर मॉनिटर को स्टेज के लिए यूज़ कर रहे हो तो उसकी वॉल्यूम यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो इस पूरे मिक्सर के सेटिंग के अलावा, चाहे मास्टर कितना ही ओपन हो।
उसके अलावा यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन मिल जाता है, वो है यहाँ पर देख सकते हो सब वूफर का। तो ये है इस मिक्सर का न्यू सिस्टम। इसके अंदर हमें बिना क्रॉसओवर यूज़ किए इस पर बेस चला सकते हैं बड़ी आसानी से। फिर हमारे को यहाँ पर मिल जाता है मास्टर, जो इस पूरे के पूरे मिक्सर को कंट्रोल करता है। फिर यहाँ पर दिए गए हैं क्लू के वॉल्यूम, और यहाँ पर हमको उस क्लू की बीपीएम दिखा देगी कि इसकी बीपीएम कितनी है। तो ये तो हो गया हमारा मिक्सर का फ्रंट पैनल। तो अब फ्रेंड्स ये है हमारे मिक्सर का रियर पैनल। यहाँ पर आप देख सकते हो मेन यहाँ पर एसी सप्लाई पिन दी गई है। उसके अलावा यहाँ पर इसका मेन ऑन ऑफ का स्विच दिया गया है। यहाँ पर हमको एक्सएलआर के अंदर उनका मेन आउटपुट मिल जाता है लेफ्ट और राइट के अंदर। यहाँ पर आपको एक और एक्सएलआर देखने को मिल जाती है जो सबवूफर की है। उसके साथ ही यहाँ पर हमको क्रॉस ओवर फ्रिक्वेंसी मिल जाती है जो सिलेक्टेबल, जिसको हम 30 हर्ट्ज से 200 हर्ट्ज तक सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा हमको इसका आरसी के अंदर भी मास्टर मिल जाते हैं, बूथ्स भी दिया गया है, आप अलग से कोई आउटपुट देना चाहे एम्पलीफायर को। उसके अलावा रिकॉर्ड का भी ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, आरसी के अंदर आप रिकॉर्ड करना चाहे तो भी कर सकते हो। फिर यहाँ पर चैनल 3 के लिए लाइन और फोनो यहाँ पर देखने को मिल जाती है और यहाँ से आप इसको सेलेक्ट भी कर सकते हो। फिर चैनल 2 के लिए लाइन दिया गया है और फिर चैनल 1 के लिए हमको लाइन और फोनो मिल जाती है और यहाँ से हम इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये इसका है रियल पैनल। और फ्रेंड्स यहाँ पर इसके टेक्निकल स्पेसिफिकेशन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। ये इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन है, इसके बारे में मैं कुछ डिटेल से बात नहीं करेंगे क्योंकि हमारा वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। और यहाँ पर इसका मिक्सर का प्रॉपरली यूज़ किस तरह से करना है यहाँ पर आप वो देख सकते हो। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।